हलो फ्रेंड्स मैंसल्ब डॉक्टर प्रवीन पाइल फॉमन मेकानिक क्लिनिक आज वर्ल्ड स्पाइन डे विश्यू वर्ल्ड स्पाइन डे आज के दिन मैं आपको बताने वाला हूं कि सबसे इजी 5 एग साइजेज जिससे आपका स्पाइन हेल्दी हो सकता है जैसे कि मैंने पहले आपको बताया है आज अपन देखेंगे बैक पेन प्रिवेंट करने वाले या उसको ट्रीट करने वाले एक साइजेस यह जो एक साइजेस है यह मैंने दो हिस्तों में डिवैड किया है पहला हिस्ता है फ्लेक्जिबिलिटी एक साइजेस और दूसरा हिस् flexibility exercises means strength वाले exercises चलो अपन देखते हैं first flexibility exercises पहला exercise रहेंगा आपको hip knee flex करके उसको stretch करना है आपको इसमें क्या करना है आपका जो knee है 90 degree hold करके उसको पीछे से grab करके जो knee है आपके shoulder तक लेके जाके उसको hold करना है hold करते time approximately आपको 20-25 seconds hold करना है और आपका breathing normal रखना है वैसे ही आपको दूसरा leg का exercise करना है आपको hip knee bend करना है दोनों हातों से knee के पीछे पकड़ना है और stretch करना है टूर्ड आपके shoulder को वापस 20-30 seconds hold करना है ऐसे आपको तिन-तिन बार दोनों पाउं का करना है दूसरा exercise करेंगे दोनों knee bend करना है और दोनों knee आपके shoulder तक pull करना है इसमें आपको अच्छे से आपके lower back को stretch आएगा AB exercise आपको 20-30 seconds hold करना है दो से तीन बार करना है अभी तिसरा exercise दमन flexibility के लिए देखेंगे जो आपन hip muscle को stretch करने वाल है क्या करना है आपका right leg bend करके उसको cross करके रखना है और दोनों हाथों से गुटने को पकड़ के आपके chest के तरफ pull करना है और वापस 20-30 seconds आपको hold करना है ऐसे आपको दूसरा leg का भी करना है नी bend करके आपको opposite नी के तरफ cross करके रखना है और stretch करना है और again 22-30 seconds आपको stretch करना है रिलाक्स अभी आपन देखने वाले spine को strengthen करने वाले exercises याने stability exercises इसके लिए मैं चूज कर रहा हूं quad report position quad report position याने cat वाला position आप cat वाला position पर आ जाईए यह position में अपन क्या करने वाला है कि आपका जो spine है maximum neutral position में रखने वाले है neutral position याने क्या जो कमर का हिस्तों में गड़ा जैसा feel आना चाहिए हलका सा जो उपर वाला जो chest वाला हिस्सा है उसमें थोड़ा सा उचाओ आना चाहिए आपका जो neck है neck आपका neutral position में आना चाहिए perfect अभी आपको क्या करना है जो तो आपका कमर वाला हिस्सा है थोड़ा सा उपर करना है हलका सा जो जादा गड़ा है अपको गड़ा करेक्ट करना है येस मिस कमर वाला हिस्सा अपका न्यूट्रल पोजिशन में आ गया है अभी आपको क्या करना है जो आपके दोनों लेग्स है या जो अपन शीन बोन बोलते है, वो हिस्सा दबा के रखना है, और दोनों हाथ के जो पंजे है, वो दबा के रखना है, अभी इसके साथ आपको नॉमल ब्रिधिंग करना है, नॉमल ब्रिधिंग ये इसूली आपको abdomen region से करना है, पेट वाले हिस्से से करना है ना कि आपके चेश्ट वाले हिस्से से करना है और यह position आपको minimum 20 to 30 seconds या उससे ज़्यादा आप hold करके रखना है ध्यान रहिए आपको आपको breathing stop नहीं करना है breathing आपको relax ली पेट के हिसे से continue करना है यह exercise से आपको spine के जो मसल को stability आते है उसकी strength बढ़ती है अभी अपन दुसरा exercise देखने वाले है जो की back strengthen करने वाला है सबसे आसान exercise है आपको सिधा लेटना है आप यह नीचे mat लगा के कर सकते हैं एक छोटा stool लेके आपको क्या करना है ए नीचे रखना है ऐसा position adjust करना है कि आपका hip और knee 90 degree में आना है यानि नी जो है आपके exactly hip के ऊपर आना चाहिए वैसा position adjust किजिए अब आपन उपर से जाते है आपका neck neutral position में रखना है ज्यादा आपको bend नहीं करना है या ज्यादा ऊपर उठाना नहीं है shoulder आपको आपके floor को touch होना चाहिए hand आपके straight relaxed position में चाहिए अभी आपको क्या करना है इसके साथ आपको breathing continue करना है जो breathing आपका abdomen area से होना चाहिए यानि पेट वाले area से होना चाहिए ऐसे आपन 10 सेकंड तक normal breathing का practice करेंगे इसमें आपका breathing बिलकुल भी chest area से नहीं चाहिए एक बार आपका breathing आपके abdomen region से यानि पेट से आना शुरू हो गया तो आपके दोनों हाथ उपर करना है almost 90 degree उसमें elbow सीधा रखना है आपके finger spreaded चाहिए और shoulder आपको floor को touch होना चाहिए वापस breathing continue करना है एक बार वापस relaxed breathing आपके abdomen से आया अभी थोड़ा और अपन difficulty एड़ करेंगे दोनों पेर वो आपके stool से थोड़ा सा off load करेंगे देखें कितना difficult आपको लग रहा है आपके muscle जो spine के चारों दिशों से muscle को strongly activate हो गये है अभी आपको इसके साथ वापस आपका normal pet वाले हिस्से से breathing continue करना है यह position आपको at least वापस 20 seconds या उससे ज़्यादा कोशिश किजे या आपको लगता है कि मैं ठक गया हूँ या ठक गई हूँ तब तक आपको hold करना है याद रखे आपको breathing hold नहीं करना है आपको relax abdomen breathing continue करना है जब आपका हो गया है तो एक पाउन नीचे वापस stool पर रखे अगें डूसरा पाउन नीचे रख दिजे और relax हो जाईए अभी जो आपने exercise देखे है आप घरपे करना start किजिए बिलीव मी ये exercises आपको back pain prevent कर सकता है और कुछ हद तक उसको treat भी कर सकता है अगर आपको लगता है आपका pain अभी भी कम नहीं हो रहा है तो आप human mechanic clinic जो कोरेगव पार्क पुनी में स्तित है वहाँ आके आप विजिट क clinic highly equipped clinic है definitely आपका problem वहां solve हो जाएगा ये वीडियो अच्छा लगा ना तो जल्दी से ये वीडियो लाइक कीजिए subscribe कीजिए और आपके दोस्तों के साथ share कीजिए अगर आपको कोई questions है तो comment box में हमें बताए हम solve करेंगे धन्यवाद